तो गाइस जैसा कि आपको पता है कि हर बार new update में हमारे गेम में काफी सारे चेंजेस होते हैं, काफी सारे नए नए फीचर्स आते हैं, बट इन्हीं में से एक और बहुत इंपॉर्टेंट चेंज होता है हमारे गेम में, और वो चेंजेस है हमारे character ability changes. हर बार की तरह इस ob46 update में भी काफी सारे कैरेक्टर के एबिलिटीज में यहाँ पे चेंजेस किया गया है, काफी सारे कैरेक्टर्स की जो एबिलिटीज है उसको बफ किया गया है, यानी अच्छा किया गया है, और काफी सारे कैरेक्टर्स की एबिलिटीज को यहाँ पे नर्फ कर दिया गया है, यानी उनकी एबिलिटीज को थोड़ा सा यहाँ पे डाउन कर दिया गया है, उनको कमजोर कर दिया गया है। एंड आप में से काफी लोग यहाँ पे डिमांड कर रहे थे मेरी पिछली वीडियोस में कि भाई यहाँ पे character abilities में क्या क्या चेंजेस हुए हैं उस पर वीडियो बनाओ, क्योंकि भाई जो character ability changes है वो हमारे गेम प्ले मेटा में काफी ज्यादा यहाँ पे इफेक्ट करता है। Character abilities के बारे में आपको जानना ज्यादा जरूरी है एज कंपेयर टू जो आप लोग अपडेट्स के बारे में जानते हो। चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि किन किन कैरेक्टर की एबिलिटीज को यहाँ पे नर्फ किया गया, बफ किया गया है, एंड ऑल्सो बात करेंगे हमारे न्यू कैरेक्टर लीला कैरेक्टर की जो एबिलिटी है वो क्या होने वाली है। तो चलिए गाइस सबसे पहले बात करते हैं लुक्वेटा कैरेक्टर के बारे में। अभी के टाइम पे इसकी एबिलिटी कुछ इस तरीके की है कि आप जैसे यहाँ पे कोई भी किल करोगे, कोई भी एलिमिनेशन करोगे तो आपको यहाँ पे 25 एचपी मिलती है, एंड ये मैक्सिमम जो इसका बूस्ट है वो 50 एचपी तक जाता है। बट गाइस update के बाद जो लुक्वेटा की एबिलिटी होने वाली है वो कुछ इस तरीके की होने वाली है कि अभी के टाइम पे ये एचपी देता है, बट update के बाद ये भाई शील्ड पॉइंट्स देगा। जी हाँ गाइस, update के बाद आपको हर एलिमिनेशन के बदले ये भाई 25% का यहाँ पे परमानेंट शील्ड पॉइंट देगा। जी हाँ गाइस, ये परमानेंट शील्ड पॉइंट पूरे मैच में रहेगा एंड मैक्सिमम ये जो शील्ड पॉइंट है वो 50 तक जाने वाला है। एंड भाई ये जो शील्ड पॉइंट है इसका कोई यहाँ पे कूल डाउन टाइम नहीं है, ये शील्ड पॉइंट तभी हटेगा जब यहाँ पे प्लेयर एलिमिनेट होगा या राउंड यहाँ पे चेंज होगा, राउंड रीसेट होगा। अगर आप एक राउंड खेल रहे हो सीएस का तो आप अगर यहाँ पे किल करते हो तो आपको यहाँ पे 25 एचपी मतलब 25 शील्ड पॉइंट्स मिलेंगे, मैक्सिमम 50 तक जाएगा ये, एंड ये पूरे राउंड तक रहेगा जब तक यहाँ पे राउंड चेंज नहीं हो जाता है तब, या फिर आप यहाँ पे एलिमिनेट नहीं हो जाते हो तब। तो ये कुछ लिक्वेटा की एबिलिटी में यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। अब बात करते हैं हमारे one of the most favourite characters of all time के कैरेक्टर की। तो इसकी जो एबिलिटी है वो बिल्कुल सेम रखी गई है, within six metre get six hundred percent of EP conversion. आपको जो हमारा जिसका जो सर्कल बन के आता है जिसमें हम लोग को यहाँ पे ईपी मिलते रहता है, तो ये जो ईपी है अभी के टाइम पे ये three EP every two second, यानी हर दो सेकंड में हमें ये थ्री ईपी देता है, जो कि मैक्सिमम ढाई सौ ईपी तक जाता है। बट गाइस update के बाद जो के का सेकंड वाला सिस्टम है उसको यहाँ पे चेंज किया गया है। अभी के टाइम पे थ्री ईपी पर एवरी दो सेकंड में मिलता है। update के बाद इस दो सेकंड को कम कर कर एक सेकंड कर दिया गया, यानी इस कैरेक्टर में हम लोग को बफ देखने को मिला है। update के बाद हम लोग को थ्री ईपी पर सेकंड मिलेगा, अभी के टाइम पे थ्री ईपी पर एवरी यहाँ पे दो सेकंड में मिलता है। तो ये हमें एक के कैरेक्टर में एक छोटा सा चेंज यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं चलिए गाइस ओरियन कैरेक्टर के बारे में। काफी लोग इसको ओरायन भी बोलते हैं, बट मैं ओरियन बोलता हूं। और भाई मैं काफी टाइम से देख रहा हूं कि ओरियन को यहाँ पे इंप्रूव किया जा रहा है, किया जा रहा है। आपको जैसा कि आपको पता है कि 300 क्रिम्सन एनर्जी यहाँ पे ईपी से ये रिप्लेस करता है, कंज्यूम करता है।
एंड बाकी इसकी जो एबिलिटी है वो तो आप सभी को पता है टेन एचपी यहाँ पे एनिमी से ये एब्जॉर्ब करता है। बट हाँ अभी के टाइम पे जब यहाँ पे इसे आप यूज़ करते हो तो आपकी जो मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे 20 परसेंट यहाँ पे डिक्रीज हो जाती है। यानी आप जब यहाँ पे ओरायन का यहाँ पे स्किल को यूज़ करते हो और जब यहाँ पे मूवमेंट करते हो तो आपकी जो स्पीड है, जो कैरेक्टर के रन कर रहे हैं मतलब आपका जो कैरेक्टर ओरियन में चलता है, उसकी जो मूवमेंट स्पीड होती है वो ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे कम हो जाती है। बट गाइस अपडेट के बाद इसको थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा कर दिया गया है। अपडेट के बाद सिर्फ़ दस परसेंट ही मूवमेंट स्पीड आपका डिक्रीज होगा। अभी के टाइम पे ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे स्लो होता है। अपडेट के बाद सिर्फ़ दस परसेंट ही स्लो होगा। दस परसेंट यहाँ पे घटा दिया गया है, यानी दस परसेंट यहाँ मतलब ये ज़्यादा फास्ट यहाँ पे मूवमेंट दिखाएगा। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं डीबी कैरेक्टर के बारे में। अभी के टाइम पे इसकी एबिलिटी ये है कि जब भी आप यहाँ पे मूविंग करते हो, यहाँ पे फायर करते हो तो आपकी जो मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे थर्टी परसेंट तक यहाँ पे बढ़ जाती है। एंड ऑल्सो जो आपकी एक्यूरेसी है वो यहाँ पे सिक्सटी परसेंट तक बढ़ जाती है। एंड इसकी एबिलिटी को भी OB46 update में और ज़्यादा इनहेंस कर दिया गया है। ये जो यहाँ पे आप मूवमेंट स्पीड देख रहे हो, अभी के टाइम पे थर्टी परसेंट बढ़ता है। बट भाई अपडेट के बाद यहाँ पे 50 परसेंट तक आपका मूवमेंट स्पीड बढ़ जाएगा। जब भी आप यहाँ पे मूवमेंट में यहाँ पे मूव करते हो, यहाँ पे फायर करोगे तो। अभी के टाइम पे 30 परसेंट तक ही बढ़ता है। अपडेट के बाद ये 50 परसेंट बढ़ेगा। मतलब भाई आप लोग एक कमाल का मूवमेंट दिखा पाओगे अगर आप डीबी को यूज़ करते हो एंड मूविंग करते हो, यहाँ पे एनिमी को बंदों को मारते हो। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं मारो कैरेक्टर की, जिसे मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ क्योंकि लॉन्ग रेंज में भाई काफ़ी ज़्यादा ही डेंजरस डैमेज देता है ये। अभी के टाइम पे इसकी एबिलिटी ये है कि आप डिस्टेंस यानी लॉन्ग रेंज में किसी एनिमी को यहाँ पे आप डैमेज दे रहे हो तो किसी भी गन से इसका जो डैमेज है वो 25 परसेंट ज़्यादा आता है और मार्क्ड एनिमीज यानी जो मोको का मार्क्ड एनिमीज होता है, उसे इसका डैमेज यहाँ पे 3.5 परसेंट ज़्यादा आता है। तो भाई न्यू अपडेट में इसकी एबिलिटी सेम रहने वाली है बट ये जो मार्क्ड एनिमीज मतलब आप किसी एनिमी को मार रहे हो, उस पर मोको आया है तो आपका जो डैमेज है वो यहाँ पे फाइव परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। अभी के टाइम पे थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है अपडेट के बाद ये फाइव परसेंट हो जाएगा, यानी और बढ़ जाएगा। तो हाँ मेरे one of the most favourite character मारो में अगर चेंज किया गया तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। मोको अगर आ गया तो उसे मारने में और ज़्यादा डैमेज आएगा, मज़ा भी आएगा। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं जेन कैरेक्टर के बारे में। काफ़ी लोग इसे जाइनी बोलते हैं, काफ़ी लोग इसे एक्सेन बोलते हैं बट शायद इसका जो असली नेम है वो जेन है। एंड अभी के टाइम पे इसकी जो एबिलिटी है, वो यही है कि जब भी आप इसके स्किल को यूज़ करो तो आपको यहाँ पे 60 टेम्पररी एचपी मिलता है 12 सेकंड के लिए। एंड उस टाइम आपकी जो हीलिंग इफेक्ट्स होती है वो 75 परसेंट यहाँ पे और इनहेंस हो जाती है। तो भाई देखो अपडेट के बाद इसकी जो एबिलिटी होने वाली है, इसको पूरा रिवर्क कर दिया गया है। मतलब इसको पूरा चेंज कर दिया गया है। अपडेट के बाद ये कुछ इस तरीके से वर्क करने वाला है कि जैसे आप यहाँ पे बंदे मार रहे हो और यहाँ पे मतलब आप इसकी एबिलिटी को ऑन करते हो और आप किसी बंदे को मारते हो। आप जैसे ही बंदे को मारोगे, बंदा जब डाउन होगा तो आपको मिलेंगे 60 शील्ड पॉइंट्स 12 सेकंड्स के लिए। एंड ये जो 12 सेकंड में आपको शील्ड पॉइंट मिलेगा, अगर आप उन 12 सेकंड में अगर एक और एनिमी को डाउन कर देते हो तो जो आपका वो जो टाइमिंग है 12 सेकंड वो वापस से स्टार्ट हो जाएगा। मतलब आप 12 सेकंड के टाइम में किसी बंदे को डाउन करोगे, अब जब डाउन करोगे तो वो जो 12 सेकंड है, वो जो टाइमर है, वो वापस से स्टार्ट हो जाएगा। फिर किसी बंदे को मारोगे, फिर वो वापस से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये कुछ इस तरीके के यहाँ पे स्टेट ड्यूरेशन चलने वाला है। तो कुछ इस तरीके का जो जेन कैरेक्टर की एबिलिटी उसको यहाँ पे पूरा रिवर्क कर दिया गया है। एंड सेम अभी के टाइम की तरह इसका जो कूल डाउन टाइम है, वो 75 सेकंड्स रहने वाला है।
तो क्या update के बाद इसे यूज करना प्रीफर करोगे कि नहीं, कमेंट में जरूर बता देना। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं one of the best character of all time in free fire Chrono character के बारे में। इसमें काफी ज्यादा चेंजेस किए जा रहे हैं, पिछले टाइम से मैं नोटिस कर रहा हूँ। एंड गाइस new update के बाद इसमें एक एडिशनल एबिलिटी ऐड किया गया है। अभी के टाइम में नॉर्मल सी बात है कि जो आपका शील्ड बनाता है उस पर आप आठ सौ डैमेज दोगे, बट गाइस ये तो एबिलिटी सेम है। बट भाई एक एबिलिटी इसमें ऐड ये की जा रही है कि जब भी आप यहाँ पे उस क्रोनो के शील्ड के अंदर रहोगे, आप जैसे ही स्टार्ट करोगे क्रोनो के शील्ड की एबिलिटी को, आप जब उसके अंदर रहोगे तो भाई जैसे आप स्टार्ट करोगे तो आपकी जो मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे बढ़ जाएगी। जी हाँ गाइस, आप जैसे क्रोनो कैरेक्टर की शील्ड को यूज करोगे तो अंदर आप जो खड़े हो आपकी जो मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे टेन परसेंट बढ़ जाएगी। तो ये एक update होने वाला, बाकी हर एक चीज यहाँ पे सेम ही है। 75% का कूल डाउन टाइम है एंड 8 सेकंड का यहाँ पे जो फोर्स मतलब वो जो शील्ड है वो 8 सेकंड तक रहता है। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं एंटोनियो कैरेक्टर के बारे में। तो भाई देखो एंटोनियो जो है अभी के टाइम पे हर एक चीज यहाँ पे इसकी एबिलिटी सेम ही लग रही है, बट यहाँ पे advance server में एंटोनियो कैरेक्टर का जो यहाँ पे आइकन है उसके ऊपर यहाँ पे नर्फ का ऑप्शन है, यानी इसकी एबिलिटी को घटाई गई है। अब घटाई तो गई नहीं है क्योंकि थर्टी परसेंट जो एक्स्ट्रा शील्ड पॉइंट्स है वही वाला मैटर है अभी के टाइम में भी और update के बाद भी, बट पता नहीं उन्होंने यहाँ पे नर्फ का यहाँ पे ऑप्शन आइकन क्यों दिया है। तो भाई अगर ऐसा दिया है तो जरूर यहाँ पे गरेना इसमें चेंजेस करेगी, भले हम लोग को advance server में नहीं दिख रहा है, बट हाँ update के बाद हम लोग को एंटोनियो कैरेक्टर में जरूर से चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। एंड चलिए गाइस अब बात करते हैं दो कैरेक्टर्स के बारे में, लियोन एंड शीरो कैरेक्टर के बारे में। देखो इनमें कोई चेंजेस नहीं किए गए हैं, तो आप लोग यहाँ पे ध्यान दो, जो इनका आइकन है कैरेक्टर का, उनके लेफ्ट साइड में उनके हाथों के ऊपर यहाँ पे एक मतलब टाइमर लगा हुआ दिख रहा है, मतलब ऐसा है यहाँ पे एक पेंडिंग टाइप का आइकन बना हुआ है, यानी इन कैरेक्टर्स की एबिलिटीज में अभी काम चल रहे हैं और जरूर से इन कैरेक्टर के एबिलिटीज में भी चेंजेस किए जाएंगे। जी हाँ गाइस, बाकी ये किसी कैरेक्टर की एबिलिटी में यहाँ पे मतलब उनके आइकन में ये जो पेंडिंग वाला ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है, बट इन दोनों कैरेक्टर्स को बिल्कुल अगल बगल साथ में रखा गया है एंड दोनों ही कैरेक्टर की जो एबिलिटीज है उनको यहाँ पे पेंडिंग में रखा गया है, यानी हाँ हम लोग यहाँ इसके अंदर चेंजेस जरूर देखने को मिलेंगे। एंड चलिए गाइस अब बात कर रहे थे हमारे free fire के न्यू कैरेक्टर लीला कैरेक्टर के बारे में। तो भाई ये जो लीला कैरेक्टर है इसकी एबिलिटी एक पैसिव स्किल होने वाली है और इसकी एबिलिटी आप बोल सकते हो कि स्पेशली गाड़ी वाड़ी के लिए होने वाली है। इसकी एबिलिटी कुछ इस तरीके की होने वाली है कि आप जब भी किसी एनिमी को या किसी व्हीकल को यहाँ पे राइफल से फायर करोगे, यानी एसकेएस, वुडपीकर, ड्रैगनोव, इससे अगर आप यहाँ पे किसी राइफल से किसी भी एनिमीज को फायर करोगे लीला कैरेक्टर का यूज करते हुए, तो जो एनिमीज का मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे 10% डिक्रीज हो जाएगा। जी हाँ गाइस, आप इसे अगर यूज करोगे किसी बंदे को मारोगे तो भाई ये कैरेक्टर उस बंदे का जो मूवमेंट स्पीड है उसे 10% यहाँ पे डिक्रीज कर देगी, कम कर देगी। एंड ऑल्सो जब यहाँ पे आप इस कैरेक्टर का यूज करें किसी व्हीकल यानी किसी गाड़ी को फायर करोगे तो भाई गाड़ी की जो स्पीड है वो लिटरली 50% तक यहाँ पे, यानी जो गाड़ी का मूवमेंट स्पीड है वो यहाँ पे लिटरली 50 सेकंड के लिए यहाँ पे स्लो हो जाएगी। मतलब आप इमेजिन करो कि आपको एक बंदा गाड़ी लेकर, मॉन्स्टर लेकर बिल्कुल ठोकने के लिए आ रहा है और आप किसी राइफल से लीला कैरेक्टर को यूज करते हुए उस गाड़ी पे फायर कर देते हो, तो 3 सेकंड्स के लिए यहाँ पे उस गाड़ी का जो स्पीड है वो 50% तक डिक्रीज हो जाएगा और उतने टाइम में भाई आप गाड़ी मतलब बिल्कुल स्लो हो जाएगा और उतने टाइम में आप गाड़ी को फोड़ सकते हो या उस बंदे के खोपड़ी पे जो बैठा हुआ है गाड़ी के अंदर उसके खोपड़ी पे एम करके उसको हेडशॉट मार के फिनिश कर सकते हो। तो स्पेशली ये मुझे सही लग रहा है गाड़ी के अंदर जो यहाँ पे जो लास्ट जोन में गाड़ियों से भसड़ होती है आप इसका एबिलिटी यूज़ करके यहाँ पे गाड़ी का जो मूवमेंट स्पीड है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा घटा सकते हो। मतलब कोई गाड़ी अगर 200 की स्पीड में चल रही है तो उसको आप यहाँ पे 100 की स्पीड पे ला सकते हो डिक्रीज करके। तो कुछ इस तरह की इसकी एबिलिटी होने वाली है। एंड एक और चीज़, आप किसी एनिमी को यहाँ पे डाउन करते हो, इसकी एबिलिटी को यूज़ करते हुए तो भाई वो जो एनिमी वहाँ पे डाउन होगा, उसका जो डाउन कैरेक्टर है, वो तीन सेकंड के लिए बिल्कुल फ्रीज हो जाएगा। वो इधर उधर हिल नहीं पाएगा, बिल्कुल फ्रीज हो जाएगा। एंड तीन सेकंड का टाइम यहाँ पे काफ़ी है कि उस बंदे को आप फटाक से फिनिश कर लोगे, जब तक उसके यहाँ पे जो प्लेयर्स हैं, वो यहाँ पे उसको बचाने आ जाए। एंड ऑल्सो एक और चीज़, अब ये मुझे क्लियर नहीं समझ में आ रहा है कि कब होगा बट हाँ शायद आप किसी एनिमी को डाउन करते हो तो आपको एक एक्स्ट्रा ग्लूअल भी देगा ये कैरेक्टर तो कुछ इस तरह की इसकी एबिलिटी होने वाली है। एंड ऑल्सो यहाँ पे जो इसकी एबिलिटी जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक पैसिव स्किल है तो इसका जो कूल डाउन टाइम होने वाला है, वो सिर्फ़ दस सेकंड का होने वाला है। तो बाकी चलेगा यही थी कैरेक्टर स्किल चेंजेस ये कैरेक्टर मेरे को ओवरऑल बोलोगे तो मेरे को सही लग रही है, काफ़ी बढ़िया लग रही है। यहाँ पे ई स्पोर्ट्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे रोल निभा सकता है ये कैरेक्टर बाकी आपको जो बाकी के एबिलिटीज चेंजेस हैं वो आपको कैसे लगे, वो कमेंट पर बता देना। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग.